Hello friends, welcome back to my channel. मैं स्मिता। आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ किचन की कुछ नई टिप्स जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आती हैं और ये टिप्स हमारे किचन के काम को काफ़ी इजी कर देती हैं, खाने को टेस्टी बनाने में हमारी हेल्प करती हैं, साथ ही हमारा जो किचन टाइम है उसको रिड्यूस करती हैं ताकि हम अपनी फैमिली के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड कर सकें। तो अगर आपको आज का वीडियो मेरा पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को SCRIBE करें अगर चैनल पर नए हैं, बेल बटन को ज़रूर प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। हम लोग चटनी तो कई तरह की बनाते हैं और हर ब्रेकफास्ट रेसिपी के साथ कोई ना कोई चटनी ज़रूर बनती है। तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ग्रीन टमाटो की चटनी। इसे आप रोस्ट करके भी बना सकते हैं और रॉ भी आप बनाकर देखिए, बहुत ही अच्छी लगती है। यहाँ पर मैंने टमाटर लिए हैं, थोड़ी सी टेस्ट के अकॉर्डिंग मिर्च, लहसुन और कुछ हरे पत्ते जो भी आपके पास हो, धनिया, पुदीना, अजवाइन या फिर बेजल लीफ हो तो आप वो डाल सकते हैं। उसके साथ ही थोड़ा सा अजवाइन डालेंगे, नमक डालेंगे और इसमें हम डालेंगे हाफ लेमन। तो बस ये सिंपल से इंग्रेडिएंट हैं। इनमें से जो इंग्रेडिएंट आप, आपको नहीं पसंद आप हटा सकते हैं, जो हैं वो आप डाल सकते हैं। अगर आपको अदरक का टेस्ट पसंद है चटनी में तो आप अदरक भी ऐड कर सकते हैं। और बस इसको अच्छे से चर्न कर लेंगे। पहले बिना पानी के अगर आपको थोड़ा सा ज़रूरत लगती है फिर आप थोड़ा सा पानी डाल के इसको चर्न कर लें और ये बहुत ही अच्छे से ब्लेंड हो जाता है। इस तरह से ये चटनी काफ़ी फ्रेश फ्लेवर की होती है और जो बाकी हम चटनी बनाते हैं उनसे काफ़ी अलग भी होती है। इस चटनी को काफ़ी लोग रोस्ट करके या फिर टमाटो को पकाकर बनाते हैं, बट आप रॉ अगर बनाएंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप चाहे तो उसके ऊपर हल्का सा तड़का लगा सकते हैं, बट मुझे ये एज it is बहुत पसंद आती है, तो आप भी ज़रूर ट्राई करें। नेक्स्ट टिप में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि किस तरह से वेजिटेबल पुलाव को हम खिला खिला बना सकते हैं। जब हम कुकर में स्पेशली बनाते हैं तो कई बार चावल गीले हो जाते हैं, वो खिले खिले नहीं बनते हैं या कई बार कच्चे रह जाते हैं। तो उसके लिए यहाँ पर फर्स्ट टिप तो यही है कि चावल को कभी भी आप सोक करके नहीं रखें। जैसे नॉर्मली हम राइस बनाने के लिए 15 मिनट के लिए सोक करते हैं या 20 मिनट के लिए, वो नहीं करना है। आपको जस्ट वॉश करके चावल को साइड रखना है और बाकी की तैयारी करनी है। यहाँ पर जिस तरह से भी आप पुलाव बना रहे हैं, खड़े मसाले डाल के या सिंपल छौंक रहे हैं, तो जिस तरह से भी आप बनाते हैं वो आप करें। यहाँ पर आप सबसे पहले वेजिटेबल को अच्छे से भून लें और उसके साथ ही जो आपने राइस लिए हैं उनको भी बहुत अच्छे से वेजिटेबल के साथ भूनना है। इससे इसके ऊपर ऑयल की एक बहुत अच्छी कोटिंग हो जाएगी, जिसकी वजह से चावल बिल्कुल भी एक दूसरे से स्टिक नहीं करेंगे। चाहे आप पानी थोड़ा ज़्यादा भी इसमें कर देते हैं तो वो स्टिक नहीं करते हैं, क्योंकि उसके ऊपर ऑयल की कोटिंग आ जाती है। तो सेकंड यही टिप है कि आप उनको अच्छे से रोस्ट करें, जैसे कि आप वेजिटेबल को कोट करते हैं सारे मसालों के साथ में। तो यहाँ पर सेम उसी प्रोसीजर से मैं कम से कम 3 से 4 मिनट के लिए ये सारी सब्जियाँ और चावल को अच्छे से भून रही हूँ।
जब सारी वेजिटेबल, चावल और मसाले अच्छे से भुन जाएं, उसके बाद आप इसमें पानी ऐड करें और पानी भी आप उस हिसाब से ऐड करें जिस तरह से चावल की रिक्वायरमेंट होती है। जैसे कि किसी चावल में डेढ़ कप में ही बन जाता है, किसी में दो लगता है, तो आप चावल को देखकर करें। मैं जो चावल यहाँ पे यूज़ करती हूँ बासमती चावल, इसमें मुझे डबल पानी डालना पड़ता है। और उसके बाद इसमें नेक्स्ट टिप है कि आप इसमें एक लेमन स्क्वीज़ कर दें, हाफ लेमन, और थोड़ा सा बटर या घी एक चम्मच इसमें ऐड कर दें और फिर इसे प्रेशर कुक होने के लिए रख दें। दो सीटी में पुलाव अच्छे से रेडी हो जाता है। इस टाइम पे जब सीटी से प्रेशर रिलीज़ हो जाएगा तब आप जब इसे खोलें तो आप देखेंगे पुलाव इस तरह का होता है। इस टाइम पे आप क्या करें, हल्के हाथों से बिल्कुल चावल को उलट पुलट कर दें ताकि चावल टूटे भी नहीं और वो थोड़ा सा मिक्स भी हो जाए। इस तरह से करने के बाद अगेन आपको लिड से इसको कवर करना है और पाँच मिनट के लिए इसे फिर से छोड़ देना है। और इसके बाद जब आप कुकर को ओपन करेंगे फिर आप देखेंगे कि आपके जो राइस हैं वो बहुत ही खिले खिले बनते हैं। ये आप उस केस में भी कर सकते हैं जब कई बार आप कुकर खोलें और आपके चावल थोड़े से गीले रहते हैं, उस टाइम पे भी आप इस तरह से जब अगेन उनको बंद करेंगे मिक्स करने के बाद तो चावल हमेशा ही खिले खिले बने। नेक्स्ट टिप में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि आप घर पर किस तरह से चिली गार्लिक पराठा बना सकते हैं और ये बच्चों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। इसको आप चीज़ के साथ भी बना सकते हैं और प्लेन भी, तो दोनों तरीके से बनाने का मेथड मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने ली है फ्रेश गार्लिक और थोड़ी सी बेजल लीफ ली है। इनको हमने क्रश करना है, आप चाहे तो मिक्सी में कर लें या इस तरह से क्रश कर लें। इसका हमें पेस्ट लाइक बनाना है ताकि एक अच्छा सा फ्रेश फ्लेवर आए। इस तरह से जब हम गार्लिक को क्रश कर लेंगे रफली तो बस इसको हमें मिक्स करना है बटर के साथ में। तो यहाँ पर मैंने एक बोल लिया है और बटर को आप रूम टेम्परेचर पर रखें ताकि उसमें सारी चीज़ें मिक्स करना आसान रहे। एकदम मेल्ट भी नहीं करना है, जस्ट रूम टेम्परेचर पर निकाल के रख लें तो उसमें बहुत अच्छा सा टेक्सचर रहता है बटर का। इसके बाद ये गार्लिक और बेजल लीफ मैंने इसमें डाल दी हैं। इसके साथ आप इसमें ही चीज़ ऐड कर सकते हैं या फिर अलग से चीज़ डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर सिंपल इसको रख रही हूँ। पहले मैंने थोड़ा सा नमक ऐड किया है, बेजल लीफ मेरे पास ड्राई है वो भी मैंने इसमें डाली है, साथ ही डाले हैं चिली फ्लेक्स और थोड़ा सा मैंने डाला है पिज़्ज़ा जो मिक्स होता है जो हम पिज़्ज़ा के ऊपर टॉपिंग के लिए लगाते हैं वो मैंने इसमें ऐड किया है। और बस इस तरह से हमारा ये मिक्सचर रेडी हो गया है। इसको आप नान के साथ भी कर सकते हैं, मैं यहाँ पे आपको दिखा रही हूँ पराठे के साथ। तो यहाँ पर सबसे पहले हम एक लोई ले लेंगे और उसको एक रोटी की तरह पहले बेल लेंगे। जो रोटी हम बनाएंगे उसे बहुत पतली भी नहीं रखेंगे और ना बहुत ज़्यादा मोटी, और जिसका आटा आप बनाएं उसको थोड़ा सा हार्ड सा ही रखें, जैसे पूड़ी का आटा होता है। ये मैंने नॉर्मल चपाती का जो आटा होता है उसी को यूज़ किया है, तो थोड़ा सा इसको रोल करने में प्रॉब्लम होती है। यहाँ पर जो मिक्सचर है उसको मैंने एक चम्मच भर कर लिया है और अच्छे से स्प्रेड कर दिया है पूरी रोटी के ऊपर। इसके बाद हम साइड से एक कट लगाएंगे और अब इसको इस तरह से कोन की तरह रोल करना शुरू करेंगे।
और एंड पर जब हम पहुंचेंगे फिर इसको इस तरह से प्रेस कर देंगे तो ये हमारे लच्छा पराठा जैसा इसका स्टफिंग रेडी हो गई है। बस इसको आप रख दें थोड़ी देर और उसके बाद आप इसको बेल लें। तो आप एक बार और देख लें किस तरह से इसको रोल करना है। सिंपल बस आपको रोल करते जाना है। थोड़ा बहुत अगर इधर उधर से रहता है तो जब आप उसको प्रेस करेंगे तो वो एकसार हो जाएगा। और जिस तरफ से चौड़ा पोर्शन है उस तरफ रख के आप उसको इस तरह से प्रेस कर दें और फिर आटे के साथ कोट कर लें तो ये हमारी लोई रेडी हो गई है। इसी तरह से आप अगर चीज़ के साथ बनाना चाहते हैं तो इस तरह से पूरा मिक्सचर आप लगा दें चपाती के ऊपर और फिर इसके ऊपर आप ग्रेट किया हुआ चीज़ ऐड कर सकते हैं या फिर इस तरह से चीज़ स्लाइस। इसके बाद इस रोटी को हमने चारों तरफ से इस तरह से फोल्ड करना है और एक पार्सल की तरह से पैक कर देना है। उसके बाद इसके ऊपर लगाएंगे सूखा आटा और उसको बिल्कुल हल्के हाथों से बेलेंगे। यहाँ पर चीज़ भी बहुत अच्छे से स्प्रेड होती जाती है। मेक श्योर कि चीज़ जो आप लें उसे रूम टेम्परेचर पर रख लें ताकि वो सॉफ्ट हो जाए। एकदम फ्रिज से निकालेंगे फिर वो अच्छे से बिलती नहीं है। बाकी की जो लच्छा पराठा टाइप हमने बना के रखी है लोई, उनको भी हम बेल लेंगे और इनको भी हम बहुत ज़्यादा पतला नहीं करेंगे, नॉर्मल साइज़ का ही रखेंगे। जैसे हम नॉर्मल पराठा रखते हैं जिस थिकनेस का। तवा यहाँ पे गर्म हो गया है, अब इस पर हम डाल देंगे जो हमने पराठे बेल कर रखे हैं और वन बाय वन इन्हें सेक लेंगे। इन पराठों को आप बिल्कुल स्लो फ्लेम पर जितना सेकेंगे उतने क्रिस्प ये पराठे बनते हैं और अच्छे से प्रेस करते हुए इन्हें सेक लें। इनके अंदर बटर है तो जितना ज़्यादा ये सेकेंगे उतना ज़्यादा क्रिस्प ये होते हैं और इनकी लेयर्स खुलती हैं। तो यहाँ पर मैंने बहुत बड़े साइज़ का नहीं बनाया, छोटे-छोटे से ही ये पराठे बनाए हैं और बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस से लगते हैं। इसी तरह से एक पराठा मेरा बनकर रेडी हो गया। आप देख सकते हैं कितना क्रिस्प है ये। और इसी तरह दूसरे बाकी पराठे भी मैं इस तरह से सेक लूँगी। आप देख सकते हैं इसकी जो स्टफिंग है और मसाला बहुत ही अच्छे से पूरे पराठे पे फैला हुआ है और अच्छी सी लेयरिंग हो गई है। तो आप भी ये पराठा ज़रूर ट्राई करें, बच्चों को बहुत पसंद आता है। बच्चों को पिज़्ज़ा का फ्लेवर काफ़ी पसंद आता है, तो इस तरह से चीज़ स्टफ़ करके या फिर इस तरह का मसाला बना के बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो इस तरह से थी आज की ये kitchen tips. उम्मीद करती हूँ आपको ज़रूर पसंद आई होंगी। अगर आपको पसंद आई हैं तो लाइक करें, चैनल को SCRIBE करें और अपना फीडबैक शेयर करना नहीं भूलें। मैं मिलती हूँ आपसे किसी और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, thank you, thanks for watching, have a nice day.